नमस्कार आप देख रहे हैं लाइव सिटीज मैं हूँ आपके साथ इंदर मोहन बिहार की सबसे होट सेट बेगू सराय का क्या है हाल सुबह के ग्यारा बजगे और इस बक्त की बरी खबर ये है कि गिरिरा सिंग अब तकडीबन एक लाख से जादा वोट पा चुके हैं अभी तक के ग्यारा बज़े तक के अगर काउंटिंग पर आपको बताऊं तो बीजेपी के गिरिरा सिंग को एक लाख तिरेसट हजार नौसव पचासी वोट मिले हैं जबकि यहाँ पर कनहिया कुमार को लेकर ये सीट काफी होट सीट बनी CPI के कैंडिडेट कनहिया कुमार को सिर्फ 76,881 वोट मिले हैं जबकि तनवीर हसन और जेडी के कैंडिडेट उन्हें 53,809 वोट मिले हैं ये कहा जा रहा था कि सीट पर बहुत ही टब फाइट होने वाली है कनहिया कुमार को लेकर मीडिया के घरे का ये अनुमान था कि कनहिया कुमार इस सीट से चुना जीच सकते हैं लेकिन अब जब रिजल्ट सामने आ रहा है वोटों की काउंटिंग चल रही है तो लगातार अगर तन्वीर, हसन और कनहिया कुमार के आप वोटों को जोर भी दें तो भी उनसे ज़्यादा वोट यहाँ पर बीजेपी के कैंडिडेट गिरीरा सिंग को आता हुआ दिख रहा है गिरीरा सिंग ने कनहिया कुमार से तकरीबन 90,000 से ज़्यादा वोटों से लीड ले ली है ऐसा लग रहा है कि दो पार्टियों की जंग में यहाँ पर बीजेपी की रह आसान हो गई है गिरीरा सिंग को अभी तक 11 बजे तक 1,63,985 वोट मिल चुके हैं जबकि कनहिया कुमार को सिर्फ 76,881 और तन्वीर हसन को 53,809 वोट तो इस बक्त की बरी कबर बिहार की सबसे होट सीट माने जाने वाली बेगु सराय की सीट से कनहिया कुमार लगातार पिछडते जा रहे हैं 11 बजे तक की काउंटिंग में वो 90,000 वोटों से पीछे चल रहे हैं गिरिराज सिंग को 1,63,985 वोट मिल चुके हैं हर एक सीट का हाल लाइब सिटीज आपको बता रहा है पल-पल की अपडेट दे रहा है लाइब सिटीज की वेब साइट पर हम आपको अपडेट देने हैं आप उसके लिए लाइब सिटीज डॉट इन पर जाएं फेस्बुक के पेज पर सबसे विश्वसनी है और सबसे तेज ख़बर हम आपको बता रहे हैं लाइब सिटीज के यूट्यूब चैनल पर तो वीडियो का अंबार लग गया है हरे एक सीट से हमारे समवात दातल लगातार हमें बता रहे हैं कि कौन सी सीट से कौन आगे और कितने वोटों से क्या होगा इस लोग सभा सीट का परिनाम क्या जैसे एक्जिट पोल दिखाये थे विविन मीडिया हाॉसेज ने क्या ऐसे परिनाम होगे क्योंकि अभी तक 40 सीटों में से 38 सीटों पर NDA गटबंधन आगे चल रहा है दो सीटों पर महागरा गटबंधन तो लगातार हमारी नजर बनी वी है बिहार के हर एक सीट का हाल हम बता रहे हैं आपने अगर अभी तह में सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर लें और खबरों को डिटेल से परने के लिए livecities.in पर जाएं धन्यवाद